इसे मैं एक बात बताऊंगा वीरू आपको शहिद याद होगा पहले शो में जो मैच के पहले जो शो था उसमें आशु ने याद है का था कि अगर लंबी बैटिंग होना तो 24 वर 3 भी हो जाए ना अगर तो उसके बाद आगे आपको पता है कि बल्लेवाज होते हैं 24 वर 3 के बाद चौथा भी जो है तो तुरंती गिर गया एक रन बाद फिर 36 पर 5 उसके बाद आपको पता है जब आपकी बैटिंगी नंबर 5 तक है तो वहां तक जब बात जा चुकी है और नितिश राना जब आउट होगे तो आपको पता था कि अब जो है नईया बार नहीं लग आपाएगा देखे अगर ओपनिंग पार्टनर्शिप हो जाती ना तो मैं शायद थोड़ी दिर के लिए अराम कर सकता हूं सोच सकता हूं कि मुझे पता है फिर 20 अवर के बाद ही शो शुरू होगा लेकिन अगर 23 पे तीन गिर गए तो पूरा मुकाबला देखना पड़ता अब हो मेरी टीम हो जाती है तो आज मेरी ख्याल से भारतिय टीम का दिन नहीं था मैं अगरा और अक्सर सीरीज में एकसर एक मैस तो ऐसा आता है चाहे वह विजिटिंग टीम हो चाहे वह वह हो और कि यू कॉलाब ज़रूर होता है तो हम लोग शायद वह अंदाजा नहीं लगा पाई कि शायद भारती टीम का आज का दिन ऐसा था कि कुलाब हो सकता है मैं सोच जरूरा था इसलिए मैंने जो प्रेडिक्शन की वो कम की बड़ मुझे लगा फिर भी यह नहीं विकेट है एक सो थीज बनाई लेगी है बारती टीम इतना भी नहीं सोचा था कि असी पर सही बदानों तो कि एक्स्ट्राओडनरी गेंद बाजी हुई है तीन तो एलप डिवल आउट हुए हैं स्पिनर को जो कि बहुत कम देखने को मिलता है और आपके पांच में से अगर तीन बल्ले बाद अगर चले जाते हैं तो फिर मुश्किलें पैदा कर दे तो अपने टी कि इससे बड़ी हमोगा और क्या मिलेगा आपसे कोई उमेद नहीं कर रहा कि आप डीड़ेजों के स्ट्राइक रेट बैटिंग कीजिए सब ये चारे कि आप पचास रन मनाईए पचास गेलों पर 120 तक ले जाए ताकि वो लड़ सके भारते थी बट वो करने पाये और निर देखिए आज अगर आपने पहले तो गेंद बाजी की सराना में गोंगा चमीरा के साथ कि जिस तरीके से उन्होंने शिकरदवन को पूरा वो जिस तरीके से पहले मैच की पहली गेंच से शुरुवात करी है वितुराज गाइकवाड को और पहले ओर में देखिए यहां तो और दबाओ बढ़ता चला जाता है चार ओर में एक समय पे 23 या 24 रन देकी एक विकेट की रहे थी उस समय देवदर पड़िकल और रितुराज गाइकवाड खेल रहे थे पर फिर भी क्या लग रहा था उनको बहुत आवश्यक है कि किस तरीकी की परिस्तिती आभी ओनार खिलाडी हैं नौजवान हैं सीखेंगे यही आप उमीद करते हैं कि आपके यह विकेट ऐसी नहीं थी कि अगर आप शिकर्दवन आउट हो गए चार में 24 हो गए तो भी अगर आपने कि बनेंगे ना 130 में 30 से वीरू कह रहे हैं तो भी आपके बल्लेबाजों को खेलना पड जिस तरीके से आउट हो LBW वो देखा नहीं है इतना अराम से हमें कि इस तरीकी के शॉट खेलते हैं कि जो आपके स्कोरिंग शॉट से ना वहां पर आपको गेंड नहीं मिल रही है चमीरा ने भी आके उनको छकाया तो दिक्कत है उनके लिए भी काफी रही पिर Sanju Samson जिस आपके पे लगी तो आउट नहीं मिलता था कि रिदुराज गाइकवाड जैसे आज गूगली पिछले पैर पे लगी है मैं कहता हूं आजकल तो अगर वो सीधे वाले पैर पे लगजिए बाल विकेट पर आउट दे देता है तो Sanju Samson को तो और सोचना पड़ेगा अपनी ब अजली पर बल्ले बाजी में उनको बिल्कुल देखनी होगी कि पैड़ पे गें बहुत उनके लग रही है जब भी विकट विकट कोई भी गेंबास कर रहा है जहां परिस्तित्यां भी तोड़ी मुश्किल है इस्ट्राइक रोटेट करने में उनको हमेशा दिकत हो रही है आज तो यह तीन ही गेंवे खेली पर इतने जिल से जो हम देख रहे है और तेवदत पड़ी कल अभी फिल्कुल नया नया है देखे पांच गेंवाज हैं तो एक क्योंकि यह जिस तरीकी के खिलाडी दोटिंग खेले हैं इनसे आप अब यह सारी वारतला बहुत मुश्किल हो झाल